Jai Shri Krishna.
samasya ka samadhan dhundte rahe। गाँव के एक व्यक्ति के पास गधा था और उसे अपने गधे से बहुत लगाव था। एक दिन वो आदमी अपने गधे के साथ जंगल की ओर जा रहा था, तभी अचानक से गधा एक गड्ढे में गिर गया। वो आदमी गधे को गड्ढे से बाहर निकलने के लिए बहुत जुगाड़ लगाता है, लेकिन गधा उसमें से बाहर नहीं निकल पाता है। कई घंटे बीत जाते हैं, लेकिन गधा उसमें से बाहर नहीं निकल पाता है। उसके बाद वो आदमी सोचता है कि मेरा प्यारा गधा अब इस गड्ढे से बाहर नहीं निकल पाएगा और कुछ समय के बाद तड़पते हुए वहीं मर जाएगा, लेकिन मैं इसको तड़पने नहीं दूंगा। एक काम करता हूँ, इसे यहीं दफना देता हूँ ताकि ये बिना तड़पे मर जाए। उसके बाद वो आदमी अपने गधे को दफनाने के लिए उस पर मिट्टी गिराना शुरू करता है। जैसे ही गधे के ऊपर मिट्टी गिरता है तो गधा अपने शरीर को हिलाकर मिट्टी नीचे गिरा देता है और उस पर खड़ा हो जाता है। जब भी आदमी गधे के ऊपर मिट्टी फेंकता है तो गधा उस मिट्टी को अपने ऊपर से झाड़ कर नीचे गिरा देता है और उस पर खड़ा हो जाता है। ऐसे करके कुछ ही घंटों में गधा के नीचे की मिट्टी जमीन तक उठ जाती है और गधा ऊपर जमीन पर सही सलामत आ जाता है। इस कहानी से हम ये सीख सकते हैं कि मुसीबत के समय हमें सिर्फ समस्या के हल के बारे में सोचना चाहिए।
Jai Shri Krishna.